अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का आपका टॉपिक है change of origin. Change of origin क्या होता है आपके पास? इसमें आप क्या करते हो, जो ऑब्जर्वेशंस होती हैं उसमें से एक एज्यूम वैल्यू को माइनस कर लेते हो। जैसे यहाँ पर ए लिया हुआ है, ए आपके पास एक एज्यूम वैल्यू। अब एज्यूम वैल्यू क्या होती है? आपके ऑब्जर्वेशन में से कोई भी एक स्पेसिफिक वैल्यू नहीं है, कोई भी एक ऑब्जर्वेशन आप उठा लेते हो, आप अपनी सारी ऑब्जर्वेशन में से उसको माइनस करते हो तो वो आपके पास क्या होता है कि उस वैल्यू को छोटा कर देता है। तो वो आपके पास करता है ये है कि आपका ओरिजिन चेंज कर देता है। लाइक अगर आप ग्राफ में क्वेश्चंस करते हो तो वहाँ पर एक ओरिजिन होता है ज़ीरो ज़ीरो, लेकिन अगर हम चाहें तो अपना ओरिजिन चेंज कर सकते हैं, उसमें कुछ ऐड सब्ट्रैक्ट यानी ऊपर नीचे कर सकते हैं। अगर ज़ीरो में कुछ ऐड करेंगे तो वो आपके पास वैल्यू चेंज हो जाएगी, इसी तरह ज़ीरो में से कुछ माइनस करेंगे तो नेगेटिव वैल्यू हो जाएगी। तो ओरिजिन क्या हुआ, इस तरह से वो चेंज हो जाता है। तो यहाँ पर आपके पास जो चेंज ऑफ ओरिजिन है वो आपके पास क्या है, summation x minus a equal to summation d. ये आपके पास आ गया ओरिजिन चेंज करने का तरीका, और इसका जो बेसिक फार्मूला है वो आपके पास क्या बनता है, x bar equal to a plus d bar. अब डी बार क्या होता है आपके पास, समेशन डी ओवर एन, ये आपके पास डी बार है। अब यहाँ से आप ये देखो, कॉपी से आप देखें, ये मैंने इसको पूरा जस्टिफाई करके लिखा हुआ है। चेंज ऑफ ओरिजिन आपके पास शॉर्टकट मेथड भी कहलाता है। इसमें आपके पास x माइनस ए यानी अपनी सारी ऑब्जर्वेशन में से आप एक ए एज्यूम वैल्यू ले लेते हो, कोई भी एक वैल्यू अपने डाटा में से, जिसे आप सारे वैल्यूज़ में से माइनस करते हो तो वो आपके पास डी निकल आता है। अब अकॉर्डिंग टू फार्मूला एक अनग्रुप का फार्मूला है और एक आपके पास ग्रुप का फार्मूला। अब अनग्रुप का फार्मूला क्या होता है आपके पास, a plus summation d over n. अब समीशन डी मतलब जितनी आपने एक्स माइनस ए की वैल्यूज़ निकालनी है वो पूरा कॉलम ऐड करोगे तो समीशन डी आ जाएगा आपके पास। फिर उसको नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड करोगे और जो एज्यूम वैल्यू ली है उससे ऐड कर दोगे तो ये आपके पास आ जाता है अनग्रुप डाटा। अगर आपके पास फ्रिक्वेंसी यानी ग्रुप डाटा दिया है तो आप उसमें एफ को मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है। नीचे आपके पास एग्जाम्पल है three point thirteen, three point one three, ठीक है। आप अपनी एग्जाम्पल देखो, आपकी एग्जाम्पल में आपको ऑब्जर्वेशंस दी हुई हैं। कितनी ऑब्जर्वेशन दी है, पांच वर्कर्स की ऑब्जर्वेशन दी। उन्होंने कहा है आपने क्या करना है, इसमें अर्थमेटिक मीन निकालना है शॉर्टकट मेथड से, ठीक है। अब क्या किया आपने, ये सारी आपके पास एक्स की वैल्यू दी थी, इसमें से आपने 2000 एज ए ले लिया। आप चाहें तो कोई और वैल्यू भी एज ए ले सकते हैं, आंसर आपका सेम आएगा, ठीक है। यहाँ से 2000 एज ए ले लिया, इन्होंने क्या किया, अपनी हर वैल्यू में से 2000 को माइनस किया, यहाँ पर ऐसे किया हुआ है, हर वैल्यू में से 2000 को माइनस किया तो आपके पास एक नई वैल्यूज़ आ गई हैं। उन सारी नई वैल्यूज़ को आपने क्या किया, ऐड किया। नई वैल्यू को ऐड करने के बाद आपके पास 140 आया, 140 आपके पास आ गया। अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला आपने वैल्यूज़ पुट की और एक्स बार का आंसर निकाल लिया, ठीक है। ये था आपके पास change of origin. Origin change होने का मतलब ये होता है कि आप अपने सेंटर पॉइंट से हट के आगे पीछे हो जाते हो। अब हम शॉर्टकट मेथड यूज़ क्यों करते हैं? हम शॉर्टकट मेथड इसलिए यूज़ करते हैं कि जो आपकी वैल्यूज़ होती हैं उनकी वैल्यूज़ बहुत एक्सीड होती है। लाइक 2000 यहाँ पर दिया हुआ है आपको, टू थाउजेंड एटी, सिक्सटी, इस तरह की जो वैल्यूज़ दी हैं, अगर आप इन्हें ऐड करो, सिंपल क्वेश्चन करो, तो वैल्यूज़ बहुत ज़्यादा बड़ी आती हैं, ठीक है। तो इसे हम शॉर्टकट मेथड लगा के वैल्यूज़ को छोटा कर लेते हैं और तब इसे हम कैलकुलेट करते हैं। अब आपके पास नेक्स्ट एग्जांपल आ गई 3.14, ठीक है। अब आप इसमें देखें, आपको उसने क्वेश्चन में क्या कहा है, the deviation of a data, मतलब इन्होंने x माइनस ए निकाल के दिया हुआ है, डेविएशन बनाई हुई है। अब डेविएशन मैंने आपको पीछे एक टॉपिक में बताया था, x माइनस एक्स बार होता है वो डेविएशन होता है। तो अब यहाँ पर x माइनस ए ये भी डेविएशन ही है आपके पास। तो आप क्या करते हो इसमें, जस्ट ये आपको डी की वैल्यूज़ दी हुई हैं और जो 180 है आपके पास, 180 आपके पास ए है यानी एज्यूम वैल्यू। ये आपके पास द-, अ, देखो क्वेश्चन क्या है, the deviation of a data about x equal to 180, ठीक है, आपके पास ये आ गया 180 और आगे ऑब्जर्वेशंस दी हैं। अब कैलकुलेट द अर्थमेटिक मीन, आप जस्ट क्या करोगे, ये आपको डीज दिए हुए थे, इन वैल्यूज़ को आप ऐड करोगे और ए आपको क्वेश्चन में बताया हुआ था किसके अकॉर्डिंग आपके पास ये डेविएशन निकली है, ए आपके पास 180 आ गया था। फिर वहाँ से आपने क्या किया, इसे कैलकुलेट किया और यहाँ से आपने शॉर्टकट मेथड लगा के अपना क्वेश्चन सॉल्व कर लिया, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट देखो आप, इसका जो नया क्वेश्चन है वो क्या है आपके पास, एग्जाम्पल 3.15, 3.15 में क्या है आपके पास जो क्वेश्चन दिया हुआ है आपको करना शॉर्टकट मेथड से ही है, लेकिन ये फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन आ गया। तो सबसे पहले फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन में आपको एक्स निकालना पड़ता है यानी मिड पॉइंट। अब आप आओ ना या सोल्यूशन में जो आपको कॉलम दिया है ग्रुप, ग्रुप के बाद लिखा हुआ है मिड पॉइंट, यहाँ से इन्होंने निकाले मिड पॉइंट। मिड पॉइंट कैसे निकालते हैं, अपर लिमिट और लोअर लिमिट को ऐड किया, 2 पे डिवाइड किया, तो आपके पास क्या आ गया, इसका मिड पॉइंट एक्सेस निकल आए, ठीक है। नेक्स्ट आपने क्या किया, एफ आपके पास गिवन था, फिर आपने निकाला D, D is the deviation, X minus वो एक्स माइनस ए होता है। अब आप ए इसमें से कोई भी वैल्यू ले सकते हो। अब इन्होंने यहाँ पर क्या किया, जो मिड वाली वैल्यू थी 2025 ये वाली ले ली, आप चाहो तो 2075 ले सकते हो, 1975 ले सकते हो, ये आपकी मर्जी है, आंसर में कोई फ़र्क नहीं आएगा। लेकिन जहाँ पर फिर आप आंसर में ए की वैल्यू वही डालोगे जो आपने ली होगी। यहाँ से उन्होंने डी की वैल्यूज़ निकाली, x minus x minus twenty twenty five, ये आपके पास जो पूरी रो आई हुई है ये उसको माइनस करके आई है। फिर आपने उस डी को एफ से मल्टीप्लाई किया, देन एक नया नई रो आपके पास आई, उसे ऐड करके देखो आपके पास आया minus one zero seven five zero, ठीक है। इसे आपने डिवाइड किया 500 से और according to formula X bar equal to A plus summation F of D divide by summation F, यहाँ पर वैल्यूज पुट की, सिंप्लीफाई किया, आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। ये था आपके पास शॉर्टकट मेथड और आपके पास ये था चेंज ऑफ ओरिजिन। अब जो नेक्स्ट टॉपिक है आपके पास, नेक्स्ट टॉपिक है आपके पास change of scale. Change of scale में क्या होता है, आप कोई चीज़ डिवाइड करते हो या मल्टीप्लाई करते हो तो आपका स्केल चेंज हो जाता है, ठीक है। जस्ट यहाँ पर आपको सिर्फ चेंज ऑफ स्केल का बेसिक कॉन्सेप्ट बताया हुआ है। नेक्स्ट पे, नेक्स्ट टॉपिक पे जाओ, change of origin and scale, उसमें क्या है आपके पास, एक चीज़ उससे मल्टीप्लाई भी की हुई है और एक चीज़ उसमें से माइनस भी की हुई है, तो ये आपके पास प्रॉपर चेंज ऑफ स्केल का टॉपिक बनता है। अब यहाँ पर आप देखो, ये मैंने उसको लिखा हुआ है, चेंज ऑफ स्केल में आपके पास क्या होता है, u equal to x minus a divided by h. A आपके पास एज्यूम वैल्यू होती है, एच आपके पास हाइट होती है। जो क्लासेस दी होती हैं उनका जो गैप होता है वो आपके पास हाइट होता है, ठीक है। उसके बाद ये आपके पास अनग्रुप डाटा और ग्रुप डाटा के लिए दोनों फॉर्मूले दिए हुए हैं। अब इसके हम एग्जाम्पल देख लेते हैं ये कैसे सॉल्व हुआ हुआ है। अब आपकी जो एग्जाम्पल है वो है 3.16। 3.16 में देखो आपको दिए हुए वेट और फ्रिक्वेंसी, तो यानी आपको एक क्लास इंटरवल दिया हुआ है, क्लास इंटरवल दिया है, इसमें से आपने पहले एक्सेस निकाले, ठीक है, फिर उस एक्स में से आपने एक वैल्यू ले ली ए एज्यूम वैल्यू, ठीक है, आपने क्या किया उसको सब में से माइनस किया और डिवाइडेड बाय एच। अब इसमें हाइट कितनी थी, देखो 95 से 100 तक का जो गैप है वो कितना बनता है, वो आपके पास 5 डिजिट्स का बनता है, तो इसकी हाइट 5 थी। तो आपने क्या किया, एक्स माइनस इन्होंने यहाँ पर जो ली थी ए की वैल्यू ली है वो 107.5 ली है और डिवाइडेड बाय 5 यानी हाइट है। यहाँ से आपके पास एक यू का कॉलम आया, आपने उस यू के कॉलम को मल्टीप्लाई किया एफ के कॉलम से, देन आपके पास एफ ऑफ यू का टोटल आ गया। अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला आपने वैल्यूज पुट की और इसे सॉल्व कर लिया, ठीक है। ये आपकी एग्जांपल होगी 3.16। अब हमने जो पढ़ लिया वो आपके पास था change of scale, change of origin, ठीक। अब आपने क्या करना है कि अपनी एक्सरसाइज में से क्वेश्चंस देखने हैं। जो क्वेश्चन आपसे नहीं होता आप मुझे ग्रुप में बताओ ताकि मैं आपको सॉल्व करके प्रॉपरली आप लोगों को भेजूँ जो आपको नहीं समझ आता, ठीक है। इसके अलावा मैं भी देख लेती हूँ कि कौन-कौन से क्वेश्चन एक्सरसाइज के आप लोगों के इससे रिलेटेड टॉपिक के हैं।